हेलो फ्रेंट्स कैसे हो आप सब आसा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होगे दोस्तो मैं भी ठीक हूँ आज किस जमाने में हर कोई लंबे बाल जाता है लेकिन गलत खानपान के वज़े से क्या है अक्सर हमारे बाल बहुत तूटते है जिसकी वज़े से लड़कियां के बालो की तो चलिए सुरू करते हैं वीडियो को जैसा कि आप सभी जानते हो दोस्तों चाइपती एक पैपरदार्थ है लेकिन आप यह नहीं जानते कि इससे आपके बालो को भी बहुत फाइदा होगा जैसा कि आप सभी जानते है चाइपती में टैनिन और कैफिन होता है जो सरीर को सफुर्टी परदान करने में सहयक्ता करता है इसलिए अक्सर ठक जाने पर चाई पीने से फीर से सफुर्टी का एहसास होता है लेकिन कभी आपने सोचा है जिस तरह से आपको सफुर्टी का एहसास होता है तरह से ये चाई पत्ती हमारे बालो में भी काम करने वाली है तो वीडियो को पूरा देखेगा ये हमने लिये चाई की पत्ती और अब तीन चमच हम चाई पत्ती को यूज करेंगे जिससे कि हमारा ऐसा चमतकारी परदार्थ जिससे हमारे बालो का टूटना हो जाएगा बहुत ही कम तो अब मैं इसमें मिला रही हूँ आधा ग्लास पानी चाई की पत्ती में मैं मिला रही हूँ आधा ग्लास पानी और इसको हमें अच्छे से बहुत अच्छे से मीक्स करना है पान से दस मिनट तक ऐसे चलाते रहेगा जिससे कि यह अच्छे से मिल जाए और आपको मिले एक साइनी लॉंग हेर जो आपकी खुबसूरती को चारचांद लगा देगे तो बने रहेगा वीडियो में अब हमने इसे अच्छे से मिला लिया है और अब हमें इसे उबालना है चाई की पत्ती को पानी के साथ में उबालना है और जब तक इसमें से दो चित्वाई पानी रह जाना चाहिए और एक चोथाई पानी जो है की जल जाना चाहिए अब हम इसको उबाल लेते हैं और उसके बाद यह इतना गाड़ा हो जाना चाहिए कि हाथ में चीप के तो चलिए फटा फट से इसको उबाल लेते हैं देखिए चाई पत्ती के कितने सारी यूज मैंने आपको बताई है और बालों में भी बहुत जब बहुत बहुत ज़्यादा करती है आपके बालों को एक नया को उबलने के लिए चड़ा दिया है और नॉर्मल आज पर हमें इसे हलके हलके से उबालना है एक दम से चाहिए कि पत्ती को जलाईए गामत और अब हमारी चाहिए पत्ती उबलना स्टार्ट हो चुकी है और जो इसके गुण है वह सभी इस पानी में आ जाने वाले है जैसा कि अब से भी जानते हो चाहिए पत्ती के कितने सारे फाइदे है और इसमें कौन-कौन से तत्तो पाई जाते है मैंने आपको बता दिया है और आप खुद से भी सर्च करकर देख सकते हो गुगल पे तो ठीक है दोस्तो अब हमारा पानी ते बनकर तियार हो रहा है जिसे हमे हेर को वाश करना है वीक में एक है दो बार दो बार जरूर कीजिएगा हेर वाश करने से पहले इसके पानी से पने हेर को वाश कीजिएगा और उसके बाद नॉर्मल वाटर से ये सेंपू से बालो को वाश कर सकते हो जो भी सेंपू आप चाहो वो यूज कर सकते हो लेकिन मै हम इसे अच्छे से छान लेंगे छलनी की सहायता से ये देखिए कितना अच्छा हमारा पानी तयार हुआ है जो हमारी जड़ों को बालों की जड़ों को भरपूर पोशन देगा दोस्तों तो इसमें से अच्छे से हम सारा पानी निचोड देंगे अच्छे से निचोड़ियेगा बिल्कुल भी छोड़ियेगा नहीं देखा कितना गाढ़ा पानी हमें मिला है और दो चोथाई पानी हमारे पास बचा है और एक चोथाई जल जुका है और अब मैं इसमें एड़ कर रही हूँ एक नीम्भू का रस जैसा कि आप सभी जानते हो विटामिन सी की भरपूर मात्रा नेम्भू में पाई जाती है जो कि आपकी स्कीन के लिए और बालों के लिए तो बहुत ज्यादा अच्छी होती है जिससे विटामिन सी आपके बालों को मिलेगा और आपके बालों से डेंटरफ भी हो जाएगी बाई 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 टाटा त से क्या है कि चाइपती की महक भी बालो मिल से नहीं आएगी तो कंटिन्यू इसे यूज कीजिएगा वीक में दो बार और उसे के बाद यूज करने के ठीक 30 मिनिट बादा फेर को वश कर लीजिएगा तो हमारी चाइपती का पानी बन कर तयार है आशा करती हूँ आपको वीड क्या है